Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक हेल्थ रिलेटेड वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आपको भी पीरियड्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, पीरियड्स बहुत ज़्यादा डिले रहते हैं या या फिर आपको बार बार पीरियड्स स्किप हो जाते हैं, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। पीरियड्स स्किप होना एक सिर्फ प्रेगनेंसी ही रीज़न नहीं होता है, और भी बहुत सारे रीजंस हैं जिन कारण की वजह से पीरियड्स जो हैं या तो डिले होते हैं या स्किप होते हैं। नॉर्मल एवरेज पीरियड जो होते हैं, हेल्दी पीरियड, वो 21 से 35 दिनों के बीच में अगर हो तो उन्हें हेल्दी पीरियड कहा जाता है, लेकिन अगर इससे डिले हो रहे हैं तो उन्हें इरेगुलर या फिर डिलेड पीरियड्स बोला जाता है। कुछ लोगों को तो दो दो तीन तीन महीने तक पीरियड्स नहीं होते हैं या फिर खुलकर नहीं होते हैं। बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, स्ट्रेस हो सकता है, हार्मोनल इनबैलेंस हो सकता है, लो बॉडी वेट हो सकता है, बहुत ज़्यादा मोटापा हो सकता है, या फिर अगर आपको पीसीओएस का प्रॉब्लम है तब भी ये प्रॉब्लम आती है। अगर आप बहुत ज़्यादा बर्थ कंट्रोलिंग पिल्स भी लेते हैं तब भी आपको पीरियड्स डिले होने का इश्यू रहता है, या फिर आप अपने अर्ली फोर्टीज़ में हैं या बिलो फोर्टीज़ में हैं, थर्टी फाइव टू फोर्टी की एज में हैं, तो प्री मेनोपॉज का प्रॉब्लम है वो भी हम कह सकते हैं। तो इससे रिलेटेड आज मैं आपके साथ एक ही सिंपल सा काढ़ा शेयर करूंगी। डॉक्टर के पास आप ज़रूर जाएं अगर आपको ये प्रॉब्लम ज़्यादा है तो, लेकिन उससे पहले एक बार ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करें। आपको लेना है एक पैन और उसमें डालना है एक ग्लास पानी। बहुत ही सिंपल सी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन बहुत इफेक्टिव है। इसको अगर आप यूज़ करते हैं, एक बार पीने से ही आपको फटाफट से आपके पीरियड्स आ जाएंगे। अगर आपके पीरियड्स 35 दिन से ज़्यादा डिले हो चुके हैं या फिर एक या दो महीने तक डिले हैं और खुलकर होते नहीं हैं, तो आप इस काढ़े को आज ही ट्राई कर सकते हैं। एक ग्लास भर के मैंने इसमें पैन में पानी डाल लिया। अब इसमें मैं एक सिंपल सी चीज़ ऐड करूंगी, वो है एक चम्मच सौंफ। सौंफ हम सबके घर में हमेशा होता है, मोटी सौंफ हो, पतली छोटी सौंफ हो, कोई भी हो, बस एक चम्मच सौंफ आपको इसमें लेना है। और इसी के साथ एक चीज़ इसमें हम और ऐड करेंगे जो कि आपका ये काढ़ा बनाने में हेल्पफुल है। एक तरीके से जो हम ये दवाई बना रहे हैं ये आपकी बॉडी में हो रहे हार्मोनल इनबैलेंस को ठीक कर सकता है और आपकी बॉडी के पीरियड्स को रेगुलर कर सकता है। तो अगर आपको irregular periods या फिर डिलेड पीरियड्स का प्रॉब्लम है तो ज़रूर ट्राई करना है। आधी चम्मच मैंने इसमें अजवाइन डाली है। अजवाइन में भी तासीर गर्म होती है, शरीर को गर्मी देने का काम करती है। जब भी कभी किसी लेडी को पीरियड्स डिले होते हैं या फिर नहीं होते हैं इजीली या फिर खुलकर नहीं होते, तो बॉडी पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है। साथ में मैं ले रही हूँ आधी पौनी चम्मच के करीब मिश्री के दाने। आपके पास गुड़ हो तो आप गुड़ भी डाल सकते हैं, मिश्री हो तो मिश्री भी डाल सकते हैं। इस तरह से आप इसको डाल दीजिए और अब हमें इसको बॉयल दिलाना है। तब तक उबालना है जब तक कि ये क्वांटिटी बिल्कुल आधा ग्लास ना रह जाए, तब तक आपको इसको उबालना है। मैं आपसे बात कर रही थी कि अगर पीरियड्स किसी को डिले होते हैं या स्किप होते हैं तो उस वजह से शरीर पे बहुत सारे हार्मफुल इफेक्ट आते हैं। एक तो हमारा मेंटल बैलेंस बहुत ज़्यादा इधर उधर हो जाता है, हम बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं। ये देखिए, जब ये पूरी तरह से आपका बन जाए, आधा ग्लास रह जाए तो आप इसको छान लीजिए। रूम टेम्परेचर पे आ जाए तब आप दिन के किसी भी टाइम इसको पी सकते हैं। देखिए, कम्प्लीटली आधा ग्लास ये हो गया एक ग्लास से। अब आप इसको दिन के किसी भी टाइम पी सकते हैं और मैं आपके साथ दावा करती हूँ, आप इसको एक बार पियेंगे आपको Periods चालू हो जाएंगे। इसको पीने के बाद आप कोई भी हॉट वाटर बैग ले लीजिए और अपने पेट पे रख के आधे एक घंटे के लिए लेट जाइए, आपके Periods फटाफट से शुरू हो जाएंगे। दो या तीन महीनों से रुके हुए Periods हैं वो भी स्टार्ट हो जाएंगे, या फिर आपको खुलकर पीरियड नहीं होते हैं तो एटलीस्ट इसको दिन एक बार ये दिन के किसी भी टाइम लीजिए और तीन दिन तक लगातार आपको इसको पीना है। पीरियड अगर आपको स्टार्ट हो भी जाते हैं तब भी तीन दिन तक लगातार इसको पीजिए, जिससे कि वो खुलकर हो जाए। जिन लोगों को पीसीओएस या पीसीओडी की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल काढ़ा है। मैं आपसे फिर शेयर करूंगी पीसीओएस और पीसीओडी के रीजंस और उनके लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए। आप इस तरह से एक हॉट वाटर बैग ले लीजिए और इसको अपने कमर पे रख के अच्छे से आधे एक घंटे के लिए लेट जाइए। अगर आपके पास हॉट वाटर बैग ना हो तो किसी गर्म चीज़ को, कोई ब्लैंकेट गर्म आप अपनी कमर पे बांध सकते हैं। ऐसा अगर आप उपाय एक बार भी करेंगे तो आपको फटाफट से Periods चालू हो जाएंगे और होने के बाद भी एटलीस्ट तीन दिन तक इसको ज़रूर पीजिए। दिन के किसी भी टाइम आप पी सकते हैं और पूरा ग्लास जितना हमने बनाया था वो पूरा आधा जो ग्लास बना था उसको आप पूरा पी लीजिए। साथ ही आप अपना मेंटल स्ट्रेस जो है वो कम करिए, हल्का फुल्का एक्सरसाइज कीजिए, मेडिटेशन योगा ज़रूर कीजिए, अपने लाइफस्टाइल में थोड़ा सा बदलाव करिए, थोड़ी सी हल्की फुल्की साइकिलिंग अगर आप कर सकते हैं तो वो करिए, वो भी बहुत हेल्पफुल होता है Periods को नॉर्मल लाने के लिए। और अपनी regular daily to daily life में हमेशा हेल्दी फूड इंक्लूड कीजिए, जंक फूड्स थोड़ा अवॉइड करें, दूध, दूध से बनी चीज़ें, सब्जियां, इस तरह की चीज़ें यूज़ कीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। I hope आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेरी है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।